नमस्कार दोस्तों कैसे आप लो आशा करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगर अपने परिवार के इस ग्लोबल प्रैंडिंग बहुत अच्छे से ध्यान रख रहे होंगे आगे मेंट पहले दोस्तों अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कि सब्सक्राइब नहीं हूँ तो अगर आप इस वीडियो से कुछ भी लेंगे तो आप अपने खुद के रिस्ट पर लेंगे आए तो दोस्तों यहां पर किसी ने प्राइवेटली एक पोस्ट किया फेस्बुक ग्रूप में जो कि काफ़े इंट्रस्टिंग है मैं आपको सब्सक्राइब तो ट्वेंटी परनट कि नवट टूने सिक्स्टी थाउजन्ट तो प्री कंस्ट्रक्शन में क्या होता है कि पेमेंट के शेडियूल होते हैं उतना कंप्लिट होने पर आप उतने पैसे देते जाते हो तो उसने अब तक 120,000 पे भी कर चुके हैं बिल्डर को और उसको मॉर्गेज का ये अप्रूवल शायद मिला था C.I.B.C. से जैसा उसने लिखा है लेकिन अभी उसको एक वहाँ पर एक ट्रबल हुई है वहाँ पर किछिनर में एक स्लाइडिंग स्केल बैंक ने लगा दिया है अब ये पहले से था या बाद में हुआ एक्जैट मेरे पास इतना percent down payment है मैं इतना दे रहा हूँ इतना इतना mortgage मिलेगा लेकिन जैसे जैसे property की value मतलब जो आप खरीदने वाल्यूस की जादा होती है price जादा होता है तो lenders खुद को protect करना होता है correct तो lenders खुद को protect कैसे करते है एक होता है कि आप अगर 20% से कम लेते हो तो CMHC insurance तो यहां पर कोई 20% दे रहा है तो वो लगाया नहीं जाएगा दूसरा वो लोग करते हैं कि अप्रेजल करवाते हैं जिसमें थर्ड पार्टी से उस घर की क्या कीमत है वो लगाते हैं और उसके सबस्ट डिसाइड करते हैं कि अगर बहुत कम आई तो वो रिस्क है ना उनका म लेकिन बहुत बर क्या होता है कि अगर आपकी प्रोपर्टी जो खरीदिश के प्राइस जाद है तो आप एक स्लाइडिंग स्केल क्यूंकि लेंडर को खुद को प्रोटेट करना है तो आपने ज़्यादा महेंगी प्रोप्टी ले लिया तो लेंडर को कमफर्टेबल नहीं लगा कि नहीं बहुत नहीं परसेंट नहीं आपको और ज्यादे देना पड़ेगा क्योंकि मैं स्लाइडिंग स्केल लगा रहा हूं तो थर्टी फॉर्टी अब उसके प्रॉप्रॉस कॉंस में बहुत कुछ होंगे अब वो तो मैं नहीं पता था क्यों में मौर्गेज ब्र मौर्गेज मिलेगा अब आप जोड लेजाए फिफ्टी फॉर प्लस टू सिक्स्टी वह अभी भी अरॉंड्ट थाउजन का शॉर्टेज है अब वह वह बिचारा फंस किया है अब वह अपने ऑप्शन देख रहा है बी लेंडर के पास या दूसरा बैंक ट्राइक करेगा अब यह तो पता नहीं वह क्या करेगा लोग भी सजेस्टन दे रहें उसको लेकिन इसे कुछ चीज़ें हैं दोस्तों जो आपको द्यान में देनी चाहिए कि अगर आप मौर्गेज लेने जा रहे हैं तो आप प्री अप्रूवल या जो भी ले रहे हैं प्री अप्रूवल अप्रेजल कम आता है या कुछ भी ऐसे उल्टापल्टा होता है आपके पास ऑप्शन आप विड्रॉ करो आपको डिपोज़ट भी वापस आ जाएगा तो बहुत कम अमाउंट अप लूस करोगे जो अप्रेजल का फी है यह सब लेकिन प्री कंस्ट्रक्शन में क्या है कि आपको चार साल बाद मिलने वाली है तीन साल बाद मिलने वाली है तो वो पिरिएड निकल जाता है उस समय आपको यह प्रॉबलम आ सकती है तो आप जब भी प्री अप्रू कंस्ट्रक्शन करे जाते हो मौर्गेज ब्रूकर इन लोग के साथ आप बहुत ध्यान से काम करो और सारी क्लॉज वगरे समझ लो कि क्या है क्या नहीं उसके बाद रिस्क वगरे की अनलेसिस करो आप चाहो तो एक्सपर्ट की हेल्प भी ले सकते हैं और तब डिसाइड करो कि क्या करना है ताकि इस तरह के रिस्क आप अप टू ग्रेट एक्सिटेंट एवोइड कर सकें वीडियो देखने के धने बाद दोस्तों चैनल को फ्ली सब्सक्राइब कर दीजिये